हेलो दोस्तों, Drishti PCS चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम यहाँ पर शुरुआत करते हुए उत्तर प्रदेश राज्य विशेष करंट अफेयर्स पर चर्चा करेंगे। क्या-क्या महत्वपूर्ण खबरें रही हैं उनको जानेंगे, ऐसी कौन सी खबरें हैं जिससे सवाल बनाए जा सकते हैं, इन सभी बातों पर डिस्कस करेंगे। तो प्रैक्टिस के तौर पर कुछ सवाल हमने बनाए हैं, उसमें पहला सवाल देखते हैं। अगर परीक्षा में पूछा जाए या इसके संदर्भ में जो भी व्याख्या के दौरान कुछ अन्य बातें जुड़ती हैं उनको भी अगर कोई और सवाल के तौर पर फ्रेम किया जाए तो इसका उत्तर आप दे सकें। तो पहला सवाल है, उत्तर प्रदेश सरकार शहरों को खूबसूरत बनाने के लिए अगले पाँच सालों में कितने अमृत सर, अमृत सरोवर बनाने जा रही है? ऑप्शन क्या है? पाँच सौ, एक हज़ार, एक हज़ार दो सौ या फिर एक हज़ार छः सौ। तो प्रदेश सरकार की एक योजना लाई गई है अमृत महोत्सव के तहत। उन्होंने एक हज़ार अमृत सरोवरों का विकास करने की बात कही है। इन सरोवरों को एक पिकनिक स्पॉट के तौर पर विकसित किया जाने की बात कही गई है। तो वहाँ पर बेंच लगाई जाएंगी, काफ़ी सारे सरोवर बनाए जाएंगे जिसमें खास तौर से कमल के फूल खिलाने की बातें कही गई हैं। तो राज्य के अंतर्गत सभी जिलों में इस तरह का जो विकास है वो किया जाएगा ताकि जो शहर के अंतर्गत लोग हैं उनको अन्य तरह की सुविधाएं मिल सके, साथ ही मनोरंजन के लेवल पर जो सुविधाएं हैं वे भी उपलब्ध हो सकें। इसके अलावा जो शहरों में मौजूद कचरा है उसको भी हटाने की बात कही गई है, यानी शहरों के सुंदरीकरण के तहत यह योजना शुरू की गई है। तो सवाल का जवाब है ऑप्शन बी, यानी एक हज़ार ऐसे सरोवर बनाने की बात कही गई है। अगला सवाल क्या कहता है? उत्तर प्रदेश सरकार एक बड़ी इन्वेस्टर्स समिट की योजना बना रही है। इस समिट में सरकार ने लगभग कितना निवेश लाने का लक्ष्य रखा है? तो Global Investors Summit Uttar Pradesh सरकार का एक नया विजन है। इस विजन के तहत यह अनुमान लगाया गया है कि हम आने वाले समय में बाहर से निवेश को आकर्षित करें, उत्तर प्रदेश को भी एक बेहतर गंतव्य के रूप में विकसित करें निवेश को लेकर के। क्योंकि निवेश होगा उससे उत्पादन होगा, उससे रोजगार बढ़ेंगे। तो योजना है कि 10 लाख करोड़ रुपए हम ग्लोबल ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट के अंतर्गत ले आए और अगले दो सालों में ऐसा निवेश आकर्षित करने का इन्होंने लक्ष्य रखा है। तो ऐसे जो आयोजन है वे आगामी दो साल के अंतर्गत किए जाएंगे। तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी, 10 लाख करोड़ रुपए। अगला सवाल, श्रमिकों की बेटियों की शादी में अब उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाले शगुन की राशि कितनी होगी? तो प्रदेश सरकार पहले से ही इस तरह की एक योजना चला रही है। श्रमिकों के लिए जो बेटियां हैं उनकी उनको उनकी शादी के लिए एक सहायता राशि योजना चलाई गई है। अब उसकी राशि को कुछ बढ़ाया जा रहा है, इसलिए सवाल जाहिर सी बात है बनाया जा सकता है।
अब सवाल में दिया गया है एक लाख रुपए करेंगे, डेढ़ लाख रुपए, दो लाख रुपए या फिर ढाई लाख रुपए रुपए। तो इसको एक लाख रुपए तक ले जाने की बात कही गई है। तो अभी जो वर्तमान में रुपए दिए जाते हैं वे एकल विवाह के लिए पचपन हजार रुपए और अगर सामूहिक विवाह की बात आती है तो यहाँ पर पैंसठ हजार रुपये दिए जाते हैं। इसके अलावा अलग से भी दस हज़ार रुपये दूल्हा दुल्हन की जो शादी है, कॉस्ट्यूम है उसको लेकर के, और कुछ पैसे अलग से कुछ अन्य खर्चों के लिए सात हज़ार रुपये के आसपास दिया जाता है। तो अब ये जो पचपन हज़ार वाला है इसको क्या कर देंगे, एक लाख रुपए अगर सिंगल विवाह होता है अलग तरीके से, और वही अगर सामूहिक विवाह के तौर पर होता है तो यही राशि एक लाख सत्रह हज़ार रुपये के आसपास हो जाएगी। तो सवाल में ऐसा पूछा जा सकता है कि अब कितना बढ़ाया गया है, तो ये विकल्प सही है। अगला सवाल, साइबर लूट पर लगाम लगाने के लिए सरकार द्वारा कब तक सभी ब्लॉकों में वित्तीय साक्षरता केंद्र खोलने का लक्ष्य रखा गया है? ऑप्शन है 2023, 2024, 2025 या फिर 2026। तो ऐसी योजना है कि 2024 तक जितने भी ब्लॉक हैं, जो भी साइबर सुरक्षा की चूंकि आवश्यकता है, हम डिजिटलीकरण की ओर बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो शहरों में तो वित्तीय साक्षरता की उपलब्धता हो जाती है, जागरूकता मिल जाती है, लेकिन जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पर जो एक बड़ा क्षेत्र है, बड़ा वर्ग है, वह इन सुविधाओं से, इन जानकारियों से अछूता रह जाता है। इसलिए उनको भी इस वित्तीय साक्षरता से जोड़ना यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है। तो ब्लॉक स्तर पर पहले जोड़ेंगे, फिर उसके बाद आगे भी योजना का विस्तार करेंगे। तो समय रखा गया है 2024 तक, ताकि जितनी भी साइबर लेवल पर धोखाधड़ी है बैंकों से संबंधित या फिर एटीएम से संबंधित, उसके बारे में लोगों को जानकारी दी जा सके और उनका जो पैसा है वह वित्तीय व्यवस्था के अंतर्गत सुरक्षित रखा जा सके। अगला सवाल, राज्य सरकार द्वारा होमगार्ड्स में महिलाओं को भर्ती करने में कितने फीसदी आरक्षण देने का ऐलान किया गया है? तो महिलाओं की भर्ती होमगार्ड्स के अंतर्गत जो होगी उसमें सवाल है कितने फीसद आरक्षित किया गया है सीटों को, दस फीसद, पंद्रह फीसद, बीस फीसद या फिर पच्चीस फीसद। तो सही जवाब है बीस फीसद, यानी जो महिला होमगार्ड्स की भर्तियां होनी है उसमें बीस परसेंट सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित रहेंगी और जितने भी रिक्त पद अभी तक हैं अगले चार सालों में उन सभी रिक्त पदों को भरने का फैसला किया गया है। क्योंकि इन सभी फैसलों के पीछे एक महत्वपूर्ण कारण के तौर पर आप ये बात समझ पाएंगे कि पिछले समय से उत्तर प्रदेश के अंतर्गत जो बेरोजगारी है उसको पूरा करने में सरकार को विफल माना जाता रहा है, ऐसा विपक्षी आरोप लगाते हैं। तो सरकार की योजना जाहिर सी बात है इसी दिशा में उठेंगी कि जितने भी वैकेंसीज खाली हैं उनको भरा जाए, नए पदों का सृजन किया जाए। इसके अलावा सरकारी नौकरियों के अलावा लोगों को कैसे बिजनेसेस में लगाया जाए, स्किल्स का विकास किया जाए ताकि वे रोजगार से जुड़ सके और रोजगार देने वाले बन सकें। इन योजनाओं में ये चीज़ें आपको दिखाई देंगी। अगला सवाल, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का जल्द ही उद्घाटन किया जाएगा। अब बताइए इसकी लंबाई कितनी है? तो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे काफ़ी समय से चर्चा में है। इस एक्सप्रेसवे की लंबाई कभी भी पूछी जा सकती है। ऑप्शन क्या है? दो सौ छियानवे किलोमीटर, तीन सौ पंद्रह किलोमीटर, तीन सौ चालीस या फिर तीन सौ पैंसठ। तो ये चित्रकूट जनपद से इटावा जनपद तक जोड़ा जा रहा है और इसकी लंबाई है दो सौ छियानवे किलोमीटर। इन दो बातों को याद रखिएगा और जल्द ही इसको, इसका लोकार्पण किया जाना है, इस वजह से सवाल पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। ठीक, चलिए अगला सवाल, दुनिया की सबसे बड़ी रोबोटिक्स फैक्ट्री किस शहर में स्थापित होगी? ऑप्शन क्या है? लखनऊ, कानपुर, मुरादाबाद या फिर ग्रेटर नोएडा। तो, तो देश के अंतर्गत जो दुनिया की सबसे बड़ी फैक्ट्री को बताया गया है रोबोटिक्स की, इसका डेवलपमेंट किया जाना है ग्रेटर नोएडा के अंतर्गत। तो ग्रेटर नोएडा में एक कंपनी है, कंपनी का नाम हम देखें, कंपनी है एडवर्ब टेक्नोलॉजी, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी रोबोटिक्स की जो फैक्ट्री है उसको ग्रेटर नोएडा में लगा रही है। तो निवेश के तौर पर लगभग 500 करोड़ रुपए का अगले चार सालों में निवेश करने का यहाँ पर एक विचार रखा गया है और इससे ऐसा बताया गया है कि लगभग 2000 युवाओं को रोजगार मिल सकेगा। तो इस फैक्ट्री में जो रोबोट्स बनाए जाएंगे हम उनका यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे ताकि एक्सपोर्ट के लेवल पर हमारा जो निर्यात है वो बढ़े। और प्रतिस्पर्धा चूंकि प्रमुख रूप से चीन जैसे देशों के साथ में है, जो चीन रोबोटिक्स की दुनिया में छोटे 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 जो उपकरण हैं उनको बनाने में बहुत माहिर है, तो कैसे हम जटिल और उनसे बेहतरीन रोबोट्स बनाएं और एक्सपोर्ट कर सकें ताकि हम भी चीन की तरह ही काफ़ी बड़ा निर्यात कर सकें, ये एक लक्ष्य रखा गया है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी यानी ग्रेटर नोएडा। अगला सवाल, सरकार ने किस शहर में उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल यानी यूपीएसएसएफ की छठी बटालियन स्थापित किए जाने का निर्णय लिया है? तो चूंकि यह निर्णय लिया गया है इसलिए परीक्षाओं के लिए उपयोगी है। ऑप्शन है आगरा में, अयोध्या में, नोएडा में या फिर वाराणसी में। तो इसका निर्माण किया जाएगा अयोध्या में। अयोध्या में ऐसी बटालियन इस शहर से शुरू की जाएगी। तो छठी बटालियन किसकी? यूपीएसएसएफ की स्थापित किए जाने का निर्णय लिया गया है और इसकी अधिसूचना भी जारी हो गई है। तो अब जल्द ही इसका, इसके लिए जो पद है उनका सृजन होगा। तो योगी आदित्यनाथ जी ने सितंबर 2020 में ऐसा निर्णय लिया था। जो कोर्ट है, प्रमुख धार्मिक स्थल है, प्रतिष्ठान है, उनकी सुरक्षा के लिए यूपीएसएसएफ का गठन किया जाएगा, ऐसी बात उन्होंने कही थी। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला सवाल, प्रदेश में 14 से 20 अप्रैल तक अग्नि सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है। इस वर्ष इसकी थीम क्या है? क्या मनाया जा रहा है? अग्नि सुरक्षा सप्ताह कब से कब तक? 14 से 20 अप्रैल तक। इसकी थीम पूछी गई है। ऑप्शन क्या है? अग्नि सुरक्षा सीखें, उत्पादकता बढ़ाएं, अग्नि सुरक्षा सबसे महत्वपूर्ण, अग्नि सुरक्षा और जन सुरक्षा, या फिर अग्नि सुरक्षा और लाभ। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी अग्नि सुरक्षा सीखें और उत्पादकता बढ़ाएं। तो 14 अप्रैल की दरअसल एक घटना है जिसका जिक्र यहाँ मिलता है। 14 अप्रैल 1944 को मुंबई के बंदरगाह पर एस एस फोर्ट स्टीफन नामक एक मालवाहक जहाज था जिसमें उस समय आग लग गई थी। तो लगभग छियासठ सिक्सटी सिक्स जो अग्निशमन सेवा के कर्मी थे वे यहाँ पर शहीद हो गए थे। तो इसी दिन को चिन्हित करने के लिए 14 अप्रैल को अग्निशमन सेवा शहीद स्मृति दिवस, कौन सा दिवस? अग्निशमन सेवा शहीद स्मृति दिवस का आयोजन किया जाता है और 14 से 20 अप्रैल तक एक अग्नि सुरक्षा सप्ताह मनाया जा रहा है ताकि लोगों को इसके बारे में जागरूक कर सके। इसकी थीम हमने डिस्कस कर ली, अग्नि सुरक्षा सीखें और उत्पादकता बढ़ाएं, यानी ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। चलिए अगला सवाल, गणतंत्र दिवस 2022 के अवसर पर नई दिल्ली में आयोजित परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी का विषय क्या था? तो इस बार की जब परेड हुई थी आप में से कई लोगों ने उसे देखा होगा। तो सवाल यहाँ से भी निकल के आ सकता है कि जो झांकी थी उसमें उत्तर प्रदेश की झांकी का क्या विषय था। ऑप्शन क्या है? श्री राम मंदिर, odop और kashi vishwanath धाम, उभरता हुआ उत्तर प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश की विरासत। तो odop यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट और kashi vishwanath धाम, ये उत्तर प्रदेश की झांकी थी और इसको पहला स्थान मिला था। इस वजह से भी ये बहुत ज़्यादा चर्चा में है और इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो दिल्ली में आयोजित परेड थी उसमें उत्तर प्रदेश को प्रथम पुरस्कार मिला था और इसकी विषय, इसकी थीम odop और kashi vishwanath रखी गई थी, यानी कि ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। ठीक है, तो आज के सेशन में जिन जिन सवालों को हमने यहाँ पर डिस्कस किया है आपको उनका रिवीजन करना है। कोई भी सवाल अगर आपको लगता है कि उसकी कुछ और जानकारी भी जुटाई जा सकती है तो इंटरनेट पर जाकर उसको सर्च कीजिए, और ये आपको करते भी रहना चाहिए क्योंकि किसी भी शो के दौरान, किसी भी प्रोग्राम के दौरान एक सीमा तक ही जानकारी दी जा सकती है, बाकी आपको अपने स्तर पर उसका रिवीजन करना है। सवाल कैसे भी बने आपको उन्हें सही करने का प्रयास करना है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण सवालों के साथ, खबरों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए। शुक्रिया।